पाल, यहे है, देखे देश के अलग-अलग हिस्सों की भॉगॉलिक जो असिति होती है, वो बिल्कुल अलग-अलग होती है पंजाब के किसान बेहतर अस्तितमी है लेकिन वो लगातार इसका विरोध कर रहे है, क्रिश्चि कानूम का और उनके हां में हां मिलाने के लिए हर्याना के और फर आसपास के तमाम राज्यों के किसान भी चलते भी चलते भी चलते जलदी से सांध। जा रही है देखिए इसमें दो चीज़े हैं अगर सरकार बहुत सारे मामले में जुकती भी नजर आ रही है तो किसानों को भी एक कदम आगे बढ़ाने होंगे अगर किसी भी मुद्देपर और वो भी जब देश की संसर से पास किया गया कोई कानून हो सर क्या उसको सर्फ ये कह देए नहीं आप वापस देज़े इससे तो कम मनजूर नहीं है हम जित पर हट पर अड़े रहेंगे ऐसे बहला बात कहां बगती है पर अंदर से ठीजी किसान बहुत फ्लेक्सिबल है मैडम आपके देश का किसान बड़ा गरीब है वो बीज भी कर्द पे लेता है खाद भी कर्द पे लेता है तब उसकी फसल खड़ी होती है तो उसका स्वेशन होता है उसको वो कहता भी जितने देने दे मैं अपने घर जाओं जो आप कॉंटे देखिए पहले तो यह प्राफधान तक यह बिल बहुत बढ़ी है इसमें कोई कमी नहीं है अब सरकार में माना कि इसके अंदर बहुत सारी कमी है अब किसान यह कहता है कि जब उसके कमी है तो आप नए से हमारे को बीच में पिटा कर हमारे वेनिफिट के लिए बनाएए ज आप इस बात को बड़ा लंबाना कीचे शौट कट में साथ में अंदर लेकलता है ग्रह मंतरी जी बैठे और किसानों को देगी अगर आप किसानों की बात मानेंगे आप चोटा नहीं होंगी आपका कद बढ़ेगा आपका पूरी दुनिया के अंदर कदेगा और लोग इस किसानों की बात मानेंगे तो आपका कद बढ़ेगा ही छोटा नहीं होगा परवंदर से ठीक इना रहे हैं बता रहे हैं देखिए चित्रा जी सबसे पहले तो हमारे देश में करीब 14 करोड 13 करोड किसान परिवार है और उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश, महराष्ट्रा और बिहार, यहाँ पर ज्यादा किसान परिवार हैं, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि पूरे देश में किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, केंदर की सरकार सबी खिसानों का हिच जो है देखेगी, कई ऐसे किसान संग्ठन हैं जो समर्थन में भी सामने आए हैं, और अभी परमिंदर कि कह रहे थे कि कम्या है क्योंकि हमने कुछ मांगे जो किसानों की आई वो मान दी नहीं जब यह कानून आए तब बहुत अच्छे थे लेकिन अगर और उत्तम बन सकते हैं और बहतर बन सकते हैं यह अपने आप में दिखाता है कि एक सकरात्मक्स यह सकार रखती है तीसरी बा करेगा तो कह सकता है सेक्शन फाईव में कि हम MSP के सो रुपर ऊपर बेचेंगे यह सेक्शन फाईव है दूसरा सेक्शन आठ किसान की जमीन नहीं लिजा सकती किसी कीमत पे नहीं लिजा सकती यह प्रोटेक्श्न को कामी कहां पर रहे गई आप तमाम सेक्शन गौरव भाटिया गिना रहे हैं उसके बाजूद वो किसान अप इतनी ठंड में भी अड़े रहे हैं आपको पता है ना कि उत्तर पर गई इलागों में उपरी बर्फबारी हुई है जिसके चंड़ी हवाइस को पूरे दिल्ली एंस सेक्शन 15 की भी बात करना चाहता था जो कहता है कोई वसूली नहीं हो सकती अब मैं आता हूँ माल लीजे एक वर्ग है कुछ किसान भाई बहन है जिनकी और उमीदे हैं मांगे हैं उनसे बाचीछ चल रही है इसका ये मतलब नहीं है कि भाई किसान का कानूना है वापस ले किसान के करेगा अगर किसानों से आपकी बात चीछ चल रही है तो उसी दर्मियान आप बोल देंगे टुकडे टुकडे ग्यांग तो आप बताइए भरूसा फिर सरकार पर कैसे होगा नहीं मोदी मर जाए ये किसान है शर्जील इमाम किसान है आपको लगते होंगे चितरा अगर आपकी नजरों में वो किसान है आपकी नजर में नहीं पदर चल रहा है एक एक साल से बेल नहीं मिली है हाई कोर्ट से सुप्रीम कोड ने मना कर दिया है इनको आपकिसान बता रहे हैं नफरत की खेती करेंगे गेहू बोईंगे देश विरोदी और उसके बाद किसान अगर कुछ ऐसे लोगों के रिहाई की मांग के पोस्टर के साथ वहां पर लोग पहुंचेंगे उसका समर्थन किया जाएगा और उसका सिरे से खंडन भी नहीं आएगा तो फिर किसानों को लेकर भी तो बहुत सारी सवाल खड़े ही होंगे मैंने पहले बैठते ही सबसे पहले इस बात का खंडन किया था बेश्के परदान मंतरी का सम्मान होना चाहिए और उनके लिए वद्र वाशा का हम कठोर शब्दों में निंदा करते हैं पहली बात दूसरी बात ये हैं आप हम नहीं रिटे एक बात बताईए एक हजार आदम अश्पी तुक्णे टुक्डे गाइंगे इस पे उत्तर दीजिये चलिए मैं आपसे बूच रहा परिमिंदर जी या आप सुपीर सिंग बादल से बड़े नेता है बीजेपी टुक्डे तुक्डे गाइंगे आपके नेता बतार हैं क्या आप आफी मांदे टीवी पे प्रश्ब पूरा ओने दिए आप मेरी बात को कुरा होने थीजे प्लीज मैं होने दूमा बोलिये बोलिये तुम आप वंद्धन करने जरूरत है भारतिय दंदा पार्टी एक राजनितिक्स पार्टी है वो तेश नहीं तुक्रे जाया को का माफी मांगे आपने परमिंदर जी आप मांगे सुक्बीर सिंग बादल जी से कहिएगा गलत बोला उन्होंने बोलिए चलिए आदी ना पोछो आपके मांगे पर्दान मंतरी जिनता पार्टी को हो आप इतने साथ साथ रहे आपने कैसे बादल जी ने बिल्कुल साही बात कही है शर्जील कर दिया तो अगर आपने देश का पेड़ा जान बुलाते है तो यह उच्छी दो ही है शर्जील इमाम पर आपकी हुपत देश को बोला जी तभी माफने करेंगे अपने देश की कदोमी करत कर दिया